बिजनोर के गिराम मंगल खेडा में मारपीट से घैल हुए नफीस की आज हुई मौत मौत के बाद नफीस के परीचनों ने हत्या का अभ्यूग दर्ज कराने की उठाई मांग जब तक शाओ को दफनाने से कर रहे हैं हिंकर ठाना पिरभारी घंटों से कर रहे हैं परीचनों को समझाने का प्रियास लेकिन अभी तक परीचन और पुलिस की वर्तस से नहीं हुआ कोई भी समधान दरसल आपको बता दे यह पूरा मामला सिवारे के करीब मंगल खेड़का है जहां कुछ दिन पहले गहल हुए Нफीस की आज मोत चुकी है मोत के बाइ नफीस के परीचनों ने हत्या का केज़ दर्ज कराने की माम उठाई है जबके पुलिस और नफीस के परीचनों में काफी नोकजोग देखने को मिली और पुलिस ने काफी समझाने का प्रियास किया लेकिन समचा लिखे जाने तक परीचनों और पुलिस की वर्ता में कोई भी समधा नहीं निकल पाया था परीचनों का कहना है कि शाओ को जबी दफनाया जाएगा जब नफीस के साथ हुई लड़ाई करने वालों के खिलाफ हत्या का केस दर्ज किया जाएगा हाला के पुलिस और परीचनों में अभी तक कोई भी मामला सामने नहीं आ पाया है देखते रहे हमारी ये रिपोर्ट रियल इंडिया टीवी पर वीडियो को लाइक करें और शेयर करें क्या मामला हुआ है बताओ किसे ने काटी वह सुहेल ने तिरुसरम का लड़के ने सुहेल ने किसकं का ने खताओ हुआ है है उसके बाद रिख दम एक पप्पू एक एक मार्शाद और जी एक साकिम उसके बाद इरत का चला अब क्या हुआ हुआ बहुआ क्या हुआ grey चरह करें बोलिस साब इस हुने अशा मिशिशा करें आ उन्सक्या करें maior जोटे जोटे बच्चे इंग आपका मेरा नाम रईसेमर है मंगलखड़गा लेने वाला हूं और जो है यह जो इनकी डेथ होई है यह हमारे भाई है ठीके जी और भाई भी पोटन तार भी मतलब तेरे चीजरे भाई है और जो है इनके साथ में बहुत चाहिए जलत हुआ है इनकी यंग महिना फेले इक महिना हो गिया एक महिना फेले किससारी को लगग इनके टांग काटि ग गी थी चापर से ते अज हब भालाने से तो पास मामला खड़ाब हो गया हो पोली su re je Hin eternal की इस तो ने सी ओने न किस्तों कोई ने ने करी ऑज है चुरह इंकर मामला ह determination उसका कर्या हमें कार शव二 है कि हमें इंसाब मिले इस बात का संद्य और जिन लोगों ने उकर है उनको सदा मेलें अच्छा इंसाब ना मिलें तो क्या करेंगे पिर उसका अलग अलग अब यह मामला अब यह मामला रुकेगा नहीं बिल्कुल भी यहां से लेकर हाई कोट तक हम काम करें नहीं है ठीक है बड़ बड़ बस